Hello friends, welcome to Affairs Cloud, we learn to lead. मेरा नाम विकास है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs discuss करेंगे। टॉपिक रहेगा हमारा sports और मंथ है मई। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली है, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करें। तो आइए फ्रेंड्स, अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपके लिए कुछ important information. Hello friends, welcome to Affairs Cloud, we learn to lead. मेरा नाम विकास है। हमारी एक ऐप है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो आप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, आपके पास ऐसा पेज खुलेगा एक। उस पर आपको जाके अपनी गूगल आईडी से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ही, जैसे ही आप लॉगिन करके अपनी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो आपको एक विंडो ऐसी दिख जाएगी। इस विंडो में आपको देखेंगे तो आपको current affairs का एक सेक्शन दिखेगा। यहाँ पे आपको current affairs, इस पर क्लिक करते ही आप हमारे current affairs के सेक्शन में आ जाएंगे। हमारा current affairs का जो सेक्शन है, जो हम आपको कोर्स प्रोवाइड करते हैं एप्लीकेशन में, बहुत अच्छा कोर्स है। आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। टू मैं आपको बता देता हूँ, ये कोर्स ऐसा है कि आपको कम से कम एक ही क्वेश्चन आप कम से कम चार से पाँच बार रिवाइज करेंगे, इतना हेल्पफुल रहने वाला है आपके लिए। देखते हैं हम आपको क्या प्रोवाइड करते हैं। हम आपको current affairs Hindi में प्रोवाइड कर रहे हैं और हिंदी के साथ साथ हम इंग्लिश में भी प्रोवाइड करते हैं। जो कंटेंट होता है वो भी हिंदी में लिखा होता है। पहली चीज़, हम आपको डेली current affairs provide कर रहे हैं। डेली PDF मिलेगी आपको, डेली आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मिलेगा, ठीक है। आपको डेली के बीस क्वेश्चन मिलेंगे जिसको पढ़ के आप जिसकी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, और ये बहुत हेल्पफुल होता है रिवीजन में। क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे आपको current affairs के, current affairs format, question answer के फॉर्मेट में। फिर ऐसे ही आपको वीकली मिलेगा, जो आपके पूरे वीक के क्वेश्चंस, आप डेली क्वेश्चंस आपको PDF मिलेगी, उनमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनका आपका एक तो क्विज हुआ करेगा हर वीक। पचास क्वेश्चन का क्विज बहुत होता है आपको, पचास क्वेश्चन वीक के मतलब सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गए। उसके साथ साथ क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको हिंदी की ई बुक प्रोवाइड होगी, जिसमें आपको सारे पैराग्राफ वाइज या फिर एक क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको सारे वीक के current affairs मिलेंगे। ऐसे ही फिर तीसरा हम आपको प्रोवाइड करेंगे मंथली PDF. PDF आपकी हिंदी में ही होगी, आपको टॉप हंड्रेड क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, ठीक है। जो पूरे महीने के सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको एक PDF प्रोवाइड की जाएगी, उसमें मिलेंगे। वो आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में भी प्रोवाइड होंगे। तो आप देख रहे हैं हम आपको कितनी अच्छी चीज़, और ये आपका पूरा एक साल का कोर्स होता है। आपको दो कोर्स के ऑप्शन मिलेंगे, एक तो होगा फॉर वन ईयर, एक होगा फॉर टू ईयर। अगर आप न्यू एस्पिरेंट हैं, आपको मतलब अभी आपने प्रिपरेशन जस्ट स्टार्ट की है, तो I will suggest आप दो साल का कोर्स परचेज करें। बट आप एक रेगुलर एस्पिरेंट है और पढ़ रहे हैं तो आप एक साल का कोर्स भी परचेज कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट थिंग इसकी बात यह है कि हम आपको अलग बैंकिंग अवेयरनेस के भी क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं। बैंक से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चंस होंगे सब इसमें हम अपना कोर्स में कवर कर देते हैं। बहुत अच्छा कंटेंट होता है, कंटेंट में आपको कोई शिकायत नहीं होगी एंड डेली अपडेट होता है, आपको डेली PDF मिलेंगी, उसकी भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे तो हम वेरियस Exams की PDF भी प्रोवाइड करती हैं, जो आपको आगे क्वेश्चंस, आप आगे पेपर सॉल्व करने में बहुत हेल्प मिलेगी। अब कुछ क्वेश्चंस होते हैं जैसे कि कई सारे इंपॉर्टेंट डेज हो गए महीने के, फिर बुक्स और ऑथर्स, कौन सी बुक रिलीज हुई है, कौन सी ऑथर ने क्या बुक अभी पब्लिश की है, फिर उसके बाद इंडेक्सेस हो गए, रिपोर्ट्स हो गई, ठीक है, फिर कोई फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया है या कोई योजना आई है, तो ये काफ़ी सारे टॉपिक्स होते हैं। तो ये टॉपिक वाइज Current Affairs भी हम आपको 20 टाइप के PDF प्रोवाइड करते हैं, जिसमें 20 अलग-अलग टॉपिक्स होते हैं और ये आपको हर महीने अपडेट होती रहती हैं ये चीज़। तो सोचिए आपको कितना अच्छा क-, पैकेज मिल रहा है, कितना अच्छा कोर्स मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा देखो कितनी सारी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं हम आपको। इसके अलावा स्टेट Current Affairs, हर स्टेट के Current Affairs भी आपको इंडिविजुअली प्रोवाइड होते हैं इसके साथ, ठीक है। तो देखिए हम आपके लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ सब्सक्राइब बटन दबाना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा आप सभी फ्रेंड्स के लिए मेरी तरफ से एक गिफ्ट, जैसे ही आप पेमेंट करने वाले होंगे हमारी एप्लीकेशन में, वहीं पर आपको नीचे एक कोड डालने का ऑप्शन मिलेगा। अगर वहां पर आप Vikas10 कोड डालते हैं तो आपको सीधा 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। सिर्फ Vikas10 आपको कोड उसमें यूज करना है एंड मेरी तरफ से आप सभी के लिए एडिशनल 10% डिस्काउंट। तो जाइए जल्दी से हमारे कोर्सेज को देखिए एंड उसको परचेज कीजिए। तो आइए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। हम जो वीडियो में आपको पढ़ाता हूँ ना, मैं ये समझिए, ये जो हम आपको कोर्स प्रोवाइड करते हैं हमारी ऐप पे, आप जो कोर्स परचेज करते हैं वहाँ पे आपको बिल्कुल डिटेल्ड में नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक रिवीजन देता हूँ ताकि आपको एक अंडरस्टैंडिंग हो सके, आपको समझ आ सके कि वहाँ पे नोट्स में क्या है, क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है, वो आप वो पढ़ें, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़, एंड एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट रहता है कि आप जैसे हमारी वीडियो देखते हैं तो उसके बाद जो नोट्स में टॉपिक गिवन है आप उसको भी पढ़ें, वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। क्योंकि आपने यहाँ पे वीडियो तो पढ़ ली, वीडियो देख ली, नोट्स भी इवन आपने बनाए या नहीं बनाए वो मैं नहीं जानता, लेकिन अगर आप इसके साथ साथ नोट्स बनाते हैं, वन लाइनर नोट्स बनाइए, ये पूरा मत लिखिए जो मैंने इस वीडियो में नोट्स में लिखा हुआ है या आपके लिए जो पीपीटी हमने बना रखी है उसको पूरा लिखने की जरूरत नहीं है। आपको क्या करना है, to the point one liner लिखना है। जैसे श्रीहरि नटराज ने नेशनल रिकॉर्ड बनाया 50 मीटर बैक स्ट्रोक स्विमिंग में। सिंपल इतना लिखना है आपको कि किसने बैक स्ट्रोक स्विमिंग में नेशनल रिकॉर्ड बनाया, श्रीहरि नटराज ने। कितने, कौन से इवेंट में या फिर कौन से स्विमिंग के किसमें, बैक स्ट्रोक में, वो भी 50 मीटर बैक स्ट्रोक में। फिर क्योंकि आपको इंपॉर्टेंट चीज याद हो गई, अब देखिए क्वेश्चन कैसे बनेंगे। श्रीहरि नटराज किस स्पोर्ट से रिलेटेड है? स्विमिंग से रिलेटेड है। किस इवेंट में स्विमिंग के श्रीहरि नटराज ने नेशनल रिकॉर्ड बनाया? 50 मीटर बैक स्ट्रोक में बनाया। फिर पूछा जा सकता है ये कहां पे बनाया? उज्बेकिस्तान ओपन चैंपियनशिप में बनाया इसका, ठीक है, याद रहेगा। फिर याद रखिए उज्बेकिस्तान ओपन चैंपियनशिप में टोटल 29 मेडल आए इंडियन स्विमर्स के, ठीक है, जिसमें से 18 गोल्ड थे, 7 सिल्वर थे और 2 ब्रॉन्ज मेडल थे। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे Asian elite man and women boxing championship की, जो कि पहले न्यू दिल्ली इंडिया में होने वाली थी, लेकिन अब एएसबीसी जो कि एशियन बॉक्सिंग कॉन्फेडरेशन है, इन्होंने इसको शिफ्ट कर दिया है न्यू दिल्ली से कहां पर, दुबई में, जो कि यूनाइटेड अरब अमीरात का पार्ट है। ऑलराइट, शिफ्ट क्यों करा? कोविड नाइनटीन के केस बढ़ रहे हैं इंडिया में, बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्शन लग रही हैं, तो उसको नजर, नजर में रखते हुए आपका Asian elite man and women boxing championship को न्यू दिल्ली से दुबई रीएलोकेट कर दिया है, याद रहेगा, ठीक है। पहले दिल्ली में ये इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में होने वाला था, लेकिन अब ये आपका यूनाइटेड अरब अमीरात में होगा। इसमें वीमेन की तरफ से जो लीड करेंगी वो है मैरी कॉम, और लेकिन मेंस की टीम अभी तक अनाउंस नहीं की गई है। फिर एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप इससे पहले बैंकॉक थाईलैंड में हुई थी 2019 में अप्रैल में। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे बॉक्सिंग की ही। अमित पंघाल ने ब्रॉन्ज मेडल जीता कहां पर? सेंट पीटर्सबर्ग गवर्नर्स कप में रशिया में। और ये अमित पंघाल पहले इंडियन बन गए हैं, या फिर हाँ पहले इंडियन बन गए हैं जिनको मेडल मिला है कहां पर? इस गवर्नर्स कप में, जो कि कहां पे हुआ है? रशिया में, ठीक है, याद रहेगा। फिर से रिपीट कर देता हूं, इंडियन बॉक्सर अमित पंघाल को ब्रॉन्ज मेडल मिला कहां पर? सेंट पीटर्सबर्ग गवर्नर्स कप, जो कि रशिया में होता है। और अमित पंघाल पहले इंडियन बन गए हैं जिनको मेडल मिला Saint Petersburg governors cup Russia में, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। Apart from this he has also won gold medal कहां कहां पर? एशियन गेम्स और एशियन चैंपियनशिप में भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। नेक्स्ट पे आ जाइए, नेक्स्ट हम बात करेंगे फुटबॉल की, ठीक है। लीग कप को जीतने वाली कौन सा क्लब रहा? वो है आपका मैनचेस्टर सिटी, ठीक है। मैनचेस्टर सिटी ने लीग क्लब जीता फॉर द ईयर 2021, और ये फोर्थ कंसेक्यूटिव टाइम है इन्होंने इस लीग कप को जीता है, तो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। लीग कप को एक और चीज याद रखिए, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि लीग कप किस स्पोर्ट से रिलेटेड है?
लीग कप आपका फुटबॉल से रिलेटेड है। नेक्स्ट, लीग कप को ईएफएल कप भी बोला जाता है और इसी को काराबारो, Carabao cup football title या फिर काराबाओ कप भी कहा जाता है। तो क्वेश्चन देखिए कितने इंपॉर्टेंट हो गए कि लीग कप पूछ ले किस स्पोर्ट से है, ईएफएल कप किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, काराबाओ कप किस स्पोर्ट से रिलेटेड है। तो ये सारी एक ही चीज़ है और ये किससे रिलेटेड है, फुटबॉल से रिलेटेड है। और इस बार का 2021 का टाइटल किसने जीता, मैनचेस्टर सिटी ने जीता और फोर्थ लगातार, फोर्थ टाइम लगातार इन्होंने इसको जीता। ये कहां पे, इंग्लैंड में हुआ था। ठीक, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे दो स्पोर्ट्स की। एक तो है आपकी फॉर्मूला वन और एक है मोटो जीपी। फॉर्मूला वन जो होती है वो आपकी होती है कार की रेसिंग, ठीक है, और मोटो जीपी होती है आपकी बाइक्स की रेसिंग। तो फॉर्मूला वन की पोर्चुगीज ग्रैंड प्रिक्स में जो 2021 में हुई थी वो किसने जीती, लुइस हैमिल्टन ने जीती। और लुइस हैमिल्टन ने इसको जीतने के बाद ये नाइन्टी एट्थ टाइटल विक्ट्री थी इनकी, ठीक है, I repeat, इनकी 98 टाइटल विक्ट्री या फिर कैरियर विक्ट्री कह सकते हैं लुइस हैमिल्टन की, जो कि मर्सिडीज कंपनी इनको स्पॉन्सर करती है और ये ब्रिटेन के हैं लुइस हैमिल्टन, ठीक। और फिर आते हैं मोटो जीपी पे, जो कि बाइक रेसिंग होती है। इसका स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स अभी हमने देखी मोटो जीपी की, जिसको जीता जैक मिलर ने, ठीक। जैक मिलर को स्पॉन्सर कौन करता है, डुकाती टीम स्पॉन्सर करती है। और ये जैक मिलर कहां से बिलोंग करते हैं, किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, वो आप मुझे कमेंट में बताएंगे। तो देखिए, मर्सिडीज के ड्राइवर लुइस हैमिल्टन जो कि ब्रिटेन ब्रिटेन कंट्री से बिलोंग करते हैं, इन्होंने पोर्तुगीज ग्रैंड प्रिक्स 2021 को जीता, जो कि फार्मूला वन की होती है, कार रेसिंग, याद रखिए, ठीक है, पोर्चुगल में हुई थी। ये हैमिल्टन की नाइन्टी सेवेंथ कैरियर विक्ट्री रहेगी। फिर अगर हम मोटो जीपी की बात करें, ऑस्ट्रेलिया कंट्री से ये बिलोंग करते हैं, मैंने आपको बता दिया जैक मिलर, ये एक डुकाटी कंट्री डुकाटी कंपनी इनको स्पॉन्सर करती है एंड इन्होंने 2021 का स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स टाइटल जीता जो कि स्पेन में हुआ था, ठीक, याद रहेगा, काफी इंपॉर्टेंट है दोनों नाम। Lewis Hamilton Formula One Portuguese Grand Prix जीती और स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स किसने जीती मोटो जीपी की, वो है जैक मिलर। नेक्स्ट पे आइए, नेक्स्ट भी काफी इंपॉर्टेंट रहेगा कि श्रीलंकन क्रिकेटर थिसेरा परेरा ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट ले ली है। क्वेश्चन कैसे बनेंगे, थिसेरा परेरा जिन्होंने रिटायरमेंट ली किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, क्रिकेट से। फिर पूछा जा सकता है थिसेरा परेरा जिन्होंने रिटायरमेंट ली वो किस कंट्री से बिलोंग करते हैं या किस कंट्री की टीम से खेलते हैं, वो है श्रीलंका। और इन्होंने किस फॉर्मेट से क्रिकेट के रिटायरमेंट ले ली, फ्रॉम इंटरनेशनल क्रिकेट से इन्होंने रिटायरमेंट ले ली है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे इंडियन जिम्नास्ट की, जिनका नाम है प्रणति नायक, ठीक है। प्रणति नायक को एशियन कोटा मिला to compete at the 2020 Tokyo Olympic Games.
ठीक है, फिर से रिपीट कराता हूं। इंडियन जिमनेस्ट क्या नाम है? प्रणति नायक। इनको क्या मिला है? एशियन कोटा मिला। किसमें कंपीट करने के लिए? 2020 के ओलंपिक, टोक्यो ओलंपिक गेम्स में। ठीक है, इन्होंने क्वालिफाई कराया थ्रू एशियन कोटा। इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था वॉल्ट में at the Asian artistic gymnastic championship 2019। इस वजह से इनको क्वालिफाई किया गया एशियन कोटा के थ्रू पे। ठीक है, she is the second reserved after Elpidia Bandara Dona Mikha of Sri Lanka for the Asian quota. Both the gymnast will compete in the Olympics starting on 23rd of July 2021। और फिर इन दोनों में से देखा जाएगा जो जीता है वो आगे एशियन टोक्यो ओलंपिक गेम्स में पार्टिसिपेट करेगा। ठीक है, और तो कौन है इंडियन जिमनास्ट? वो है प्रणति नायक। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे, आईसीसी ने बैन कर दिया है श्रीलंका के फॉर्मर क्रिकेटर और अभी कोच नुआन जोयसा को from cricket for six year, छह साल के लिए ड्यू टू करप्शन। करप्शन की वजह से इनको बैन कर दिया गया। किसने बैन किया? इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने बैन किया। किसको बैन किया? नुआन जोयसा को बैन किया। ये कौन है? ये फॉर्मर क्रिकेट प्लेयर श्रीलंका के और कोच रह चुके हैं, कोच हैं अभी फॉर छह साल के लिए। ठीक है, सभी क्रिकेट के फॉर्मेट से इनको बैन कर दिया है आईसीसी ने due to anti corruption code. Next next हम बात करेंगे स्नूकर की। स्नूकर क्या गेम होता है? जैसे आपने ऐसे बोर्ड देखा होगा, एक बड़ा सा रेक्टेंगुलर बोर्ड, इसके चार छह होल्स होते हैं एंड आप स्टिक के थ्रू बॉल्स को मारते हैं और इनको होल्स में डालना होता है। आप उसको बिलियर्ड्स भी कहते हैं, स्नूकर भी कह देते हैं। ठीक है, तो मार्क शेल्बी ने जीता 2021 का वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप। ठीक है, और ये फोर्थ कंसेक्यूटिव टाइम है इन्होंने इस स्नूकर चैंपियनशिप को है जीता। कंसेक्यूटिव ना याद रख के डायरेक्टली याद रखिएगा, ये फोर्थ टाइम है इन्होंने स्नूकर वर्ल्ड चैंपियनशिप को जीता है। इनका नाम है मार्क शेल्बी। ठीक है, ये मार्क शेल्बी इन, एक इंग्लिश प्रोफेशनल स्नूकर प्लेयर रहे, 2021 वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप को जीता। इन्होंने हराया किसको? शॉन मर्फी को। ये चीज और याद रखना। एक इसके अलावा इंग्लैंड में हुआ था ये आपका वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का कहां पर खेला गया था? इंग्लैंड में खेला गया था। जीता कौन? मार्क शेल्बी। और ये फोर्थ टाइम है इन्होंने स्नूकर चैंपियनशिप को जीता है। ठीक है, इसके साथ साथ कुछ पांच करोड़ रुपए या फिर पचास पांच लाख पाउंड इनको दिए गए हैं और इसके साथ अब ये सेकंड स्पॉट में आ गए हैं वर्ल्ड रैंकिंग के। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट। ये तो बात हो गई आपकी स्नूकर की। अगर मैं बात करूं अब क्रिकेट की, क्रिकेट में याद रखना तीन स्पोर्ट के फॉर्मेट होते हैं। ओडीआई जो वनडे होता है, एक होता है टी ट्वेंटी और एक होता है टेस्ट। ठीक है, इन तीनों में इंडिया की रैंकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, तो याद रख के जरूरी है। सबसे पहले देखते हैं कि ओडीआई की ओडीआई की बात करें तो जो फर्स्ट रैंक पे है वो है आपका न्यूजीलैंड, सेकंड पे ऑस्ट्रेलिया, और जो इंपॉर्टेंट याद रखना है वो है इंडिया थर्ड रैंक पे ओडीआई फॉर्मेट में। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में इंडिया सेकंड रैंक पे रहेगा और फर्स्ट पे है इंग्लैंड। अगर इस पे टेस्ट का हम आगे डिस्कस करेंगे, जो टेस्ट की बात करें, टेस्ट फॉर्मेट में जो इंडिया की रैंक रहेगी वन, काफी इंपॉर्टेंट। देखो फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों है। टेस्ट में इंडिया की रैंक वन है, ओडीआई फॉर्मेट में इंडिया की रैंक थर्ड है और टी ट्वेंटी फॉर्मेट में इंडिया की रैंक है सेकंड। फिर अगर हम इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की बात करें, चेयरमैन है Greg Barclay, chief executive officer रहेंगे मनु शाहनी और हेडक्वार्टर है दुबई यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। अगर मैं बीसीसीआई की बात करूं तो हमारे प्रेसिडेंट कौन है? सौरव गांगुली जी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे लुइस हैमिल्टन की। अभी हमने ऊपर ही देखा था कि ये फार्मूला वन इन्होंने चैंपियनशिप में पोर्चुगीज में जीते। अब बात करेंगे स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स की। वो इनका नाइन्टी सेवेंथ टाइटल था, winning title of the career. ये स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स इनका कौन सा टाइटल रहेगा? नाइन्टी एट्थ रेस विक्ट्री रहेगी इनकी। ठीक, मर्सिडीज के driver Lewis Hamilton Britain country से बिलोंग करते हैं। स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स 2021 की इन्होंने जीती फॉर द सिक्स टाइम और पांचवी बार लगातार, मतलब पिछली पांच चार इन्होंने ही जीती और इस बार भी पांचवी बार इनको ही जीतने को मिला ये, और टोटल ये छह बार जीत चुके हैं स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स। ये इनकी नाइन्टी एट्थ विक्ट्री रहेगी, ये भी याद रखिएगा। चलो नेक्स्ट नेक्स्ट हम टेनिस स्पोर्ट्स की बात करेंगे और मैड्रिड ओपन 2021 की बात करेंगे। इसमें हम देखेंगे कि मेंस सिंगल्स कैटेगरी में कौन जीता और विमेन सिंगल्स कैटेगरी में कौन जीता। मेंस की बात करें मैड्रिड ओपन 2021 की तो अलेक्जेंडर ज़्वेरेव जीते हैं मेंस सिंगल्स कैटेगरी में और अर्निया सबालेंका जीती विमेन सिंगल कैटेगरी में। ऑलराइट, दोनों नाम इंपॉर्टेंट रहेंगे। जर्मनी के हैं अलेक्जेंडर ज़्वेरेव, याद रखिए अलेक्जेंडर पूछा जा सकता है किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, यह है जर्मनी से। और आर्न्या आपकी किस कंट्री से बिलोंग करती है? बेलारूस से। ठीक है, इन्होंने किनको हराया? नंबर वन एशली बार्टी, जो नंबर वन वीमेन्स की कैटेगरी में नंबर वन प्लेयर थी टेनिस की, उनको हराया, जो कि ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करती हैं। ऑलराइट, और इन्होंने क्या जीता? Madrid Open title for women's category, और मेंस कैटेगरी में जर्मनी के अलेक्जेंडर ने इसको जीता। चलो नेक्स्ट, हाँ एक चीज और, अगर हम बात करें मैड्रिड ओपन की, ये क्ले कोर्ट पे खेला जाता है। ठीक है, आइए देखते हैं बाकी जो होते हैं वो किन किन कोर्ट पे खेले जाते हैं। एक होते हैं चार ग्रैंड स्लैम होते हैं आपके। पहला है Australian Open, French Open, US Open and आपका विंबलडन। ठीक है, अब इन सबको देखते हैं कौन सा क्या कहां खेला जाता है। सबसे पहले तो बात करते हैं विंबलडन की। विंबलडन आपका खेला जाता है ग्रास कोर्ट पे। ठीक है, ग्रास कोर्ट पे विंबलडन खेला जाता है। फिर अगर मैं बात करूं आपकी ऑस्ट्रेलियन ओपन, ऑस्ट्रेलियन ओपन कहां खेला जाता है? ऑस्ट्रेलियन ओपन खेला जाता है आपका, ऑस्ट्रेलियन ओपन के साथ साथ याद रखिए यूएस ओपन भी, Australian Open and US Open ये दोनों हार्ड कोर्ट या हार्ड क्ले उस पे, हार्ड कोर्ट पे खेले जाते हैं, ठीक है, हार्ड कोर्ट। और फ्रेंच ओपन होता है जो आपका क्ले कोर्ट पे खेला जाता है। फ्रेंच ओपन खेला जाता है क्ले कोर्ट पे, विंबलडन खेला जाता है आपके ग्रीन ग्रास पे, ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएस ओपन खेला जाता है आपका हार्ड कोर्ट पे। और याद रखिएगा मैड्रिड ओपन भी आपका कैसे कोर्ट पे खेला जाता है, क्ले कोर्ट पे, जो कि आपका है कैसा, फ्रेंच ओपन का तरह, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे रग्बी की। रग्बी वर्ल्ड कप, वीमेन्स का रग्बी वर्ल्ड कप अक्टूबर 2022 में होगा और जो होस्ट करेगी कंट्री वो है न्यूजीलैंड। डायरेक्ट यही याद रखिएगा कि रग्बी का वर्ल्ड कप जो कि वीमेन्स वर्ल्ड कप होगा रग्बी का, वो 2022 में होगा, अक्टूबर में होगा और जो कंट्री होस्ट करेगी इसको वो है न्यूजीलैंड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट पहले हमने बात करी थी मैनचेस्टर सिटी ने क्या जीता था, ईएफएल, ठीक है। अब हम बात करेंगे प्रीमियर लीग के बारे में। मैनचेस्टर सिटी ने प्रीमियर लीग भी जीती 2021 की और हराया किसको, मैनचेस्टर यूनाइटेड को, ठीक है। याद रहेगा ये नाइनटी ट्वेंटी नाइन्थ एडिशन था आपका प्रीमियर लीग का। Alright, Manchester City fifth Premier League title रहा ये मैनचेस्टर सिटी का and seventh English league title रहा आपका मैनचेस्टर सिटी का। काफी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा कि मैनचेस्टर सिटी में आपका प्रीमियर लीग 2021 भी जीती और हराया किसको, मैनचेस्टर यूनाइटेड को, और इन्हों को, इन्होंने ही ईएफएल लीग भी जीती है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे कि कजाकिस्तान के टेनिस प्लेयर रोमान खाशनोव को 10 साल का बैन कर दिया गया है ड्यू टू करप्शन। किस कंट्री के टेनिस प्लेयर को बैन किया गया, कजाकिस्तान के, ठीक है। रोमन खाशनोव को 10 साल का बैन दिया गया, वो किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, वो टेनिस स्पोर्ट से रिलेटेड है। इनको पहले एक लाख डॉलर का जुर्माना लगा था, लेकिन फिर उसको 25 से डॉलर को घटा दिया गया था, ठीक है, पच्चीस हजार डॉलर से। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे चेस से रिलेटेड। एआईसीएफ जो कि ऑल इंडिया चेस फेडरेशन है आपकी, इन्होंने एक चेकमेट कोविड इनिशिएटिव लॉन्च किया ताकि अपनी चेस कम्युनिटी को सपोर्ट मिल सके, ठीक है। सपोर्ट कैसे, मतलब फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए कि जो प्लेयर्स बाहर जाएंगे, खेलने जा रहे हैं, ऑर्गेनाइजर्स हैं, जो कोचेज हैं, जो रिटायर्ड प्लेयर्स हैं, उनको कोविड नाइन्टीन के टाइम पे ज़्यादा परेशानी ना हो। किसी को मेडिकल की ज़रूरत है, किसी को वैक्सीनेशन लगवाने के लिए कोई सपोर्ट चाहिए, या फिर वो कहीं बाहर जा रहे हैं तो उनको वैक्सीन लगवानी है, किसी दूसरे देश में खेलने जा रहे हैं तो वहाँ पे वो क्वारंटीन होंगे, किसी को पैसे की ज़रूरत है, या फिर किसी की फैमिली इतनी स्ट्रांग नहीं है कि उनको जो हॉस्पिटलाइजेशन का खर्चा है वो संभाल सके। तो उस सारे लोगों को ध्यान में रखते हुए जो आपकी चेस की कम्युनिटी है उसको हेल्प करने के लिए ये चेकमेट कोविड इनिशिएटिव लॉन्च किया गया AICF के द्वारा। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे कि राफेल नडाल ने, ये आप देख सकते हैं ये है राफेल नडाल, इन्होंने नोवाक जोकोविच को हरा दिया इन इटालियन ओपन टाइटल। ठीक है, मतलब इटालियन ओपन टाइटल ने, इटालियन ओपन टाइटल में नाडाल, जी आप देख सकते हैं इनको, बहुत दिग्गज प्लेयर हैं राफेल नडाल, इन्होंने नोवाक जोकोविच को हरा दिया और इन्होंने अपना दसवां इटालियन ओपन टाइटल जीता। किन्होंने? राफेल नडाल ने अपना दसवां इटालियन ओपन टाइटल जीता। ठीक है, राफेल नडाल किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? स्पेन से बिलोंग करते हैं। इन्होंने सर्बिया के नोवाक जोकोविच को हरा दिया in the men singles title of Italian Open, जिसका 78 एडिशन था। इटालियन ओपन को एक नाम से और जाना जाता है जो कि है रोम मास्टर्स। ठीक है, चलिए ये तो था मेन कैटेगरी की बात। वीमेन कैटेगरी की बात करें तो ईगा स्वाइतेक जो कि पोलैंड की हैं, इन्होंने भी वीमेन्स, वीमेन सिंगल कैटेगरी में इटालियन ओपन जीता 2021 का, ईगा स्वाइतेक। ठीक है, फिर इटालियन ओपन को किस नाम से जाना जाता है? रोम मास्टर के नाम से जाना जाता है, ये भी याद रखिएगा। और ये क्ले कोर्ट टूर्नामेंट है, मतलब क्ले कोर्ट पे खेला जाता है। क्ले कोर्ट पे और कौन सा हुआ था? मैड्रिड हुआ था और आपका फ्रेंच ओपन। ठीक है, Nadal's first Italian Open title कब हुआ था? 2005 में हुआ था ये। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम एक और रिटायरमेंट की बात करेंगे, वो क्रिकेट से रिलेटेड है आपके, और इंग्लैंड प्लेयर, क्रिकेट स्पोर्ट्स से रिलेटेड इंग्लैंड टीम के प्लेयर हैरी गर्नी, इन्होंने अपना रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है, तो याद रखिएगा इनको। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे टेबल टेनिस स्पोर्ट्स की। ठीक है, आईटीटीएफ, आईटीटीएफ होता है आपका the international table tennis federation, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड कंपनी के साथ इन्होंने एक टाई अप किया। किस लिए? ताकि जो प्लेयर्स है ना उनको उनकी परफॉर्मेंस का एनालिटिक्स, एनालिटिक्स होता है डाटा की, मतलब वो किस तरीके से खेल रहे हैं, उनको कितना ड्यूरेशन है, किस एंगल से खेलना चाहिए, मतलब जो भी सारा डाटा होता है। ऑलराइट, उनकी परफॉर्मेंस को एनहेंस करने के लिए आईटीटीएफ ने पार्टनर किया स्तूपा स्पोर्ट्स एनालिटिक्स के साथ, जो कि एक आर्टिफिशियल बेस्ड कंपनी है, जो इनको हेल्प करेगी, रियल टाइम डाटा प्रोवाइड करेगी ताकि प्लेयर्स की जो परफॉर्मेंस है उसको एनहेंस कर सके। तो the international table tennis federation ने एक पार्टनरशिप में आए स्तूपा स्पोर्ट्स एनालिटिक्स के साथ। ये एक इंडियन स्टार्टअप है, आर्टिफिशियली इंटेलिजेंस एनेबल्ड है। ठीक है, इसके साथ ये आर्टिफिशियल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से ये प्लेयर्स की परफॉर्मेंस को एनेबल एनहेंस करने में काफ़ी हेल्प मिलेगी इसको। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे मेंस वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप की, जो कि अब बेलग्रेड सर्बिया में होने वाली है। ठीक है, याद रहेगा।
AIBA, AIBA क्या है आपका? इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन ने अनाउंस किया कि 2021 का AIBA men's world boxing championship कहां पे शेड्यूल किया गया है? बेलग्रेड सर्बिया में 2021 में होगा। ठीक है, इससे पहले जो प्रीवियस एडिशन था चैंपियनशिप का वो रशिया ने होस्ट किया था 2019 में। AIBA जो कि इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन है, इसकी बात करें तो हेडक्वार्टर है लॉस एंजल्स स्विट्जरलैंड और प्रेसिडेंट है मिस्टर उमार करमलेव। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे कि इंडिया ने रिटेन कर लिया है top spot in the ICC test cricket team ranking. ये हम बात कर चुके हैं कि इंडिया की टेस्ट में रैंक है फर्स्ट, ओडीआई में रैंक है थर्ड और टी ट्वेंटी की बात करें तो इंडिया की रैंक है सेकंड। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम काफी इंपॉर्टेंट बात करेंगे एमएमए की। एमएमए है आपका mixed martial art. Mixed martial art में इंडियन ओरिजिन के पहले व्यक्ति जिनका नाम है अर्जन सिंह भुल्लर, पहले इंडियन ओरिजिन के फाइटर बने हैं जिन्होंने एमएमए वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती या फिर एमएमए की हैवीवेट वर्ल्ड चैंपियन ये बने हैं। ठीक है, याद रखिएगा अर्जन सिंह भुल्लर, ठीक है, इंडियन ओरिजिन के पहले व्यक्ति बने हैं जिन्होंने एमएमए वर्ल्ड चैंपियन या फिर हैवीवेट वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती एमएमए की, मिक्स्ड मार्शल आर्ट की। इसके अलावा याद रखिएगा अर्जन सिंह भुल्लर ये कनाडा को रिप्रेजेंट कर चुके हैं कॉमनवेल्थ गेम्स में जो 2010 में हुआ था और इनको गोल्ड मेडल मिला था, ठीक है, फ्री स्टाइल रेसलर के उसमें, ठीक। और ये कहां से रिप्रेजेंट कर रहे थे? कनाडा को रिप्रेजेंट कर रहे थे 2010 में कॉमनवेल्थ गेम्स में फ्री स्टाइल रेसलर के लिए अर्जन सिंह भुल्लर। और अभी ये इंडियन ओरिजिन के हैं, रहते कनाडा में है, इसी वजह से ये न्यूज में है कि इंडियन ओरिजिन के हैं और इन्होंने एमएमए की हैवीवेट वर्ल्ड चैंपियनशिप जीत ली। Next, Indian rowers Arjun Lal और अरविंद सिंह ने क्वालिफाई कर दिया है टोक्यो ओलंपिक गेम्स के लिए। जो रोअर्स होते हैं ना, जैसे आप अ, नदी में देखा होगा एक शे-, अ, बोट लेके उनको रो करते हैं ताकि कौन जीते, रेस लगती है बोट रेस में, तो उसको रोअर्स कहते हैं। तो अर्जुन लाल जाट और अरविंद सिंह ये men's lightweight double sculls category में क्वालिफाई हो गए हैं for Tokyo Olympics 2020। Next, next हम बात करेंगे बारबोरा स्ट्रायकोवा जो कि former world number 1 double tennis player हैं, इनकी रिटायरमेंट आ गई है, इन्होंने रिटायरमेंट ले ली है। एंड ये किस कंट्री से बिलोंग करती हैं? चेक रिपब्लिक से ये बिलोंग करती हैं। स्पोर्ट्स से कौन से रिलेटेड है? ये टेनिस से रिलेटेड है, इनका नाम है Barbora Strycova. Moving on, next हम बात करेंगे कि फीफा का अंडर 17 वीमेंस वर्ल्ड कप कहां पे होगा? इंडिया में होगा। कब होगा? 2022 में होगा और अक्टूबर में होगा। ठीक है, I repeat, FIFA under 17 women's world cup India में होगा, अक्टूबर में होगा और 2022 में होगा। ठीक है, सेवेंटी फर्स्ट फीफा जो कि federation international de football association है, इन्होंने अनाउंस किया कि 2022 में अंडर 17 वीमेन वर्ल्ड कप हम कराने वाले हैं, इंडिया में कराएंगे और अक्टूबर में कराएंगे 2022 में, ठीक है। ये सेकंड इवेंट रहेगा फीफा का जो इंडिया में होस्ट हुआ। इससे पहले फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप 2017 में हुआ था और जिसने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे कि most attended youth world cup in FIFA history बना था वो। ऑलराइट, इसके अलावा कुछ और डेट्स आपको याद रखनी है और कुछ और इवेंट्स जो इंपॉर्टेंट हैं याद रखिए। फीफा का अंडर 20 वीमेंस वर्ल्ड कप कहां पे होगा? कोस्टा रिका में होगा, 2022 में होगा, ठीक है। फिर वीमेंस वर्ल्ड कप कहां पर होगा? ऑस्ट्रेलिया में होगा और न्यूजीलैंड में, दोनों ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड मिलके वीमेंस वर्ल्ड कप ऑर्गेनाइज कराएंगी। कब? 2023 में, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, याद रखिए। एशिया कप जो 2021 में अभी पोस्टपोन हुआ था, 2020 का एशिया कप जो पोस्टपोन होकर 2021 में रखा गया था ड्यू टू कोविड 19, अब उसको वापस से पोस्टपोन कर दिया गया है 2023 में, ठीक है। एशियन क्रिकेट काउंसिल के द्वारा ये न्यूज आई कि 2020 का जो वर्ल्ड एशियन कप होना था, एशिया कप होना था, उसको 2021 में जो पोस्टपोन किया था, अब उसको वापस से पोस्टपोन करके 2023 कर दिया है। पहली इंफॉर्मेशन तो ये, ठीक है। दूसरी इंफॉर्मेशन, एक एशिया कप आपका 2022 में भी होगा जिसको होस्ट करेगा कौन? पाकिस्तान, ठीक है। एशिया कप 2022 में होगा एक जिसको होस्ट करेगा पाकिस्तान। और जो एशिया कप 2021 से अभी 2023 में पोस्टपोन हुआ है उसको कौन करेगा होस्ट? उसको करेगा श्रीलंका, ठीक है। पहले इसको पाकिस्तानी होस्ट करने वाला था लेकिन इसको वापस अब श्रीलंका को दे दिया गया होस्ट करने के लिए। तो 2021 में जो, 2022 में अब जो एशिया कप होगा उसको पाकिस्तान होस्ट करेगा और जो 2023 में आपका एशिया कप होगा उसको कौन होस्ट करेगा? श्रीलंका होस्ट करेगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे फिल मिकलसन की, जिन्होंने 2021 का पीजीए चैंपियनशिप जीता। फिल मिकलसन ये कौन है? ये एक गोल्फर है, अमेरिकन गोल्फर रहे, ठीक है। इन्होंने क्या जीता? 2021 का पीजीए चैंपियनशिप, याद रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा। फिर इंडिया के तेजस्विनी शंकर, इनको कंसेक्यूटिव हाई जंप टाइटल से सम्मानित किया गया, मतलब इन्होंने वहां पे एक इवेंट हुआ था उसमें जीता high jump title in USA. India's Tejaswini Shankar won back to back men's high jump title in the Big 12 outdoor track and field championship जो कि मैनहट्टन यूएसए में हुई थी। ये Delhi based national record in men's high jump, ये जो इन्होंने रिकॉर्ड बनाया, ये कहाँ पे स्टडी कर रहे हैं? ये बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन स्टडी कर रहे हैं कैंसस स्टेट यूनिवर्सिटी यूएसए में अभी, ठीक है। इन्होंने क्लियर किया bar at 2.28 metre to win the high jump gold medal. Alright, but his effort short fell of the Tokyo Olympic Games qualification standard of 2.33 metre. अगर ये 2.33 मीटर लॉन्ग जंप कर देते, हाई जंप कर देते तो ये टोक्यो ओलंपिक गेम्स के लिए क्वालिफाई हो जाते। Shankar has also won the men's high jump title in the 2019 edition. चलो नेक्स्ट, और आज की वीडियो का आखिरी जो इंपॉर्टेंट न्यूज रहेगी वो है PGT SAU professor Jayashankar Telangana state agriculture university, ये हैदराबाद तेलंगाना में है, ठीक है। इन्होंने एक एमओयू साइन करा किन के साथ? Wadhwani institute for agriculture for artificial learning के साथ। ये मुंबई महाराष्ट्र बेस्ड एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंपनी है। ये क्या करेंगे, इन दोनों के बीच में टाई अप क्यों हुआ? ताकि जो आपकी Wadhwani institute for artificial learning है ना, ये इस एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी को कुछ ऐसे एआई बेस्ड सॉल्यूशन प्रोवाइड करे ताकि पेस्ट और इंसेक्ट मैनेजमेंट सिस्टम बना सकें, ताकि पेस्ट और जो आपके इंसेक्ट्स हैं वो क्रॉप को इफेक्ट ना करे। ऐसा एआई जो आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज करके कुछ ऐसे प्रोग्राम या फिर कुछ ऐसे आने वाले स्टैंडर्ड्स डेवलप किए जाएं उन और उनको हेल्प किया जाए for removing pests and insects from the fields, ठीक है। तो किन के बीच में ये एमओयू साइन हुआ? Professor Jayashankar Telangana state agriculture university जो कि हैदराबाद तेलंगाना में है, और Wadhwani institute for artificial intelligence या फिर आर्टिफिशियल लर्निंग जो कि मुंबई महाराष्ट्र में है, ठीक है। तो ये क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड पेस्ट और इंसेक्ट मैनेजमेंट सिस्टम इनको प्रोवाइड करेंगे ताकि फील्ड में आपके पेस्ट और इंसेक्ट्स का अटैक ना हो सके। क्योंकि आप देखते हैं कि जो एआई बेस्ड सॉल्यूशंस होते हैं ना, वो कई हद तक बहुत ज़्यादा सटीक माने जाते हैं, बहुत हद तक कहीं ना कहीं उनको ठीक माना जाता है, क्योंकि उनकी जो कंप्यूटेशन पावर होती है काफ़ी सारे प्रोसेसेस को, काफ़ी सारे सॉल्यूशंस को जब वो प्रोसेस करते हैं उसके बाद वो एक फाइनल रिजल्ट देते हैं, ठीक है। और वो फाइनल रिजल्ट सारी आउटकम को प्रोसेस करने के बाद आता है कि जो सबसे सूटेबल आउटकम है वो ये रहेगा, अगर आप इस प्रोसेस को फॉलो करते हैं तो आपको सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। इसी वजह से इन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की हेल्प ली और इसी को यूज करते हुए हम पेस्ट और इंसेक्ट मैनेजमेंट सिस्टम लाने की बात की गई स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के द्वारा, ठीक है। चलिए, ये आपकी वीडियो थी, I hope पसंद आएगा। और इसके बाद आप फ्रेंड्स जल्दी से जाइए हमारी ऐप पे, हमारी कोर्सेज को देखिए, और अगर आपने ऑलरेडी परचेज्ड मेंबर हैं, आप हमारे कोर्स को ऑलरेडी परचेज कर चुके हैं, तो जल्दी से जल्दी PDF खोलिए sports मई 2021 की, ठीक है, और जल्दी से जल्दी उसको पढ़ना शुरू कर दीजिए। काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए। देखिएगा ऑलमोस्ट 90 टू 99% आपके टॉपिक्स मैं कवर करा चुका हूं इस वीडियो में। अब जब आप उसको पढ़ेंगे तो देखिए कितना हेल्पफुल रहेगा आपके लिए।
तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको आज हमारी वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला है तो जल्दी से जाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें। और फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे कंटेंट से रिलेटेड या फिर हमारे कोई ऐप से इशू आ रहा है, कोई भी आप आपको प्रॉब्लम है, तो आप हमारी जीमेल आईडी जो कि है support at the rate of affairs cloud dot com या फिर हमारा number nine six double seven triple three eight six two पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एंड हमारी टीम जल्दी से जल्दी आपके इशू को रिजॉल्व करने में आपकी सहायता करेगी। So take care.